करारी हार के बाद मुख्यमंत्री Sheila Dikshit, पूर्व मुख्यमंत्री Sheila Dikshit अब जनता के सामने आई हैं। उन्होंने हमारे साथी नीता शर्मा से बातचीत करते हुए कहा कि ये जो हार हुई है वो उनकी व्यक्तिगत हार से भी ज्यादा बड़ी Congress की हार है और इसके लिए राष्ट्रीय मुद्दे आ, हो सकता है बड़ी वजह बने हों।
हमारे साथ Delhi की पूर्व मुख्यमंत्री हैं, हम उनसे जानते हैं कि Delhi में Congress को इतनी बुरी हार क्यों झेलनी पड़ी। मैम, क्या वजह रही होगी?
अब ये वजह का तो हम लोग जांच करेंगे, समझेंगे, कुछ समय दीजिएगा। अभी कल ही तो रिजल्ट निकले हैं, अब देखते हैं क्या होता है, क्या हमारी कमियां खामियां रहीं, कहाँ we failed, we learn from that.
हम्म।
I think थोड़ा सा समय तो दीजिए।
मैम, जो लोग हैं वो इतना नाराज़ क्यों हुए कि उन्होंने आपको विपक्ष की जगह भी नहीं दी? इतना बुरी हार क्यों झेलनी पड़ी? कहाँ पे Congress?
ये आपकी टिप्पणी है, हमारी टिप्पणी नहीं है।
हाँ जी। हम्म हम्म।
लोगों ने जो फैसला किया डेमोक्रेसी में सर आंखों पर, उस पर हम चले।
आपको क्या लगता है मैम कि जो party है वो नहीं सपोर्ट कर पाई, क्योंकि ये बार बार चर्चा हो रही थी कि Sheila Dikshit अकेली पड़ गई?
ऐसा बात नहीं, मैं कुछ कह रही कि है, जितना तालमेल होना चाहिए था शायद नहीं हुआ, लेकिन इसके यही कारण नहीं है, बहुत सारे कारण हैं। अब उन पर हमें सोच देने दीजिए, चिंतन करने दीजिए, और भविष्य में तो हम अपने को इन जो भी हमें सीखना है उस पर सीखेंगे।
मैम, जैसे आप बोला जा रहा है कि Delhi सरकार के सामने एंटी इनकम्बेंसी तो था ही, लेकिन जो राष्ट्रीय स्तर के जो मुद्दे थे Congress के सामने, उसका भी असर आपको पड़ा।
ये सब लोग कह रहे हैं ना, अंदाजे से कह रहे हैं, ये अंदाज़ा हमको भी है, लेकिन जैसे मैंने कहा और मैं बार बार फिर कह रही हूँ कि हमें पहले देखने तो दीजिएगा क्या कमियाँ हमारी रहीं, क्या विपक्ष के लिए रहा, क्यों किसका क्या था।
हम्म। हम्म।
अगर जो आप एंटी इनकम्बेंसी सेंट्रल गवर्नमेंट की कहती हो, प्राइस राइज तो सारी जगह था प्राइस राइज, ऐसी बात नहीं है, उस पर सोच कर चिंतन करके।
हम्म। और मैम, ये आपकी सपोर्ट के लिए बोला जा रहा है कि मतलब क्या Congress आपको सपोर्ट करेगी?
क्या हमारे हमारे पास तो कोई ऐसा मैसेज नहीं आया, आपके पास आया होगा, आप लोग सपोर्ट करें।
Congress आपको सपोर्ट करेगी? मैम ओके मैम, जैसे एक लास्ट क्वेश्चन कि आप किसको ज़्यादा बड़ी हार मानेंगी, आप अपनी इंडिविजुअल की या party की?
देखिए, मैं party की ज़्यादा बड़ी हार करती हूँ, इंडिविजुअली हारता इंसान जीतता है, कोई बात नहीं है। और हम लोग राजनीति में हमें मालूम है, हम जीते तो कूद पड़े, तीन दफ़ा जीते भी और एक दफ़ा हार भी गए, तो क्या है इसमें,
हम्म। बिल्कुल। एक छोटा सा पर्सनल क्वेश्चन मैम, कल से ज़िंदगी आज कैसे बदल गई है?
कुछ नहीं बदली, आप मेरे पीछे उतनी लगी हुई जितनी कल थी।
हम्म। <laughs>